ना कभी फटेंगे, ना चिपचपे होंगे और ना कभी पानी चोड़ेंगे एकदम फूले फूले खस्ता भरे भरे गोबी के धाबे जैसे पराटे मिन्टों में मेरी सीक्रेट ट्रिक से घर में बनेंगे सर्दियों में हम सभी के घर में गोबी के पराठे तो ज़रूर से बनाए जाते हैं जैसे आप धावे पर पराठे खाते न एकटम भरे भरे और बहुती स्त्वधिस्ट होते हैं आज की गोबी के पराठो में मैंने ऐसा ट्विस्स दिया है कि बिलकुल वही धाबे वाला फ्लेवर आपको घर के गोबी के पराठे में आएगा, साथी साथ बनाने के दो ऐसे खास तरीके बताऊंगी कि कोई भी बिंगनर हो या बैचला दे, इसलिए गोबी के पराठे फटा टाजा फूल गोबी, इन देनों तो सीजन है, खुब बढ़िया सस्ता फूल गोबी आ रहा है मार्केट में, तो इस तरह से फूल गोबी के पराठे बनाने तो बिलकुल बनता है, क्योंकि गोबी के पराठे के ऐसी चीज है, चाहे नाशता हो या खाना, सभी को पसंद आते इस कड़कडाती ठंड में, तो यहां पर बजन से बुलू तो लगबग 300-300 गराम के करीम मैंने ये टाजा फूल गोबी लिया है, मोटर डंठल मैंने हटा दिया था, और देखे बस इस तरह से कट करते जाए और फूल गोबी के सारे फ्लोरेट्स को हम हाथ से ही अलग कर ले सबसे जरूरी टिप, जब भी आप फूल गोबी का पराठा बनाएं, गोबी में पानी नहीं होना चाहिए, बनना मतलब फिर तो इस्टफिंग में पानी हो जाएगा, जब पानी पूरा निकल जाए अच्छे से, उसके बाद आप लीजे इस तरह का कद्दू कस, हम सभी के में रहता ही है, अब जो आपको गोबी की स्टफिंग मनानी है, वो ये वाला बारीक वाला आपको बिलकुल नहीं लेना है, आपको इसको करना होगा मीडियम साइज वाले ग्रेटर से ग्रेट, क्योंकि यदि ज़्यादा बारीक से गोबी को कद्दू कस कर देंगे, तो गो बारीक हो गया है, क्योंकि फिर ना गोबी के पराटे का आने का मज़ा नहीं आता, हलके हलके से उसमें बारीक फूल डिखने चाहिए, जब आप मीडियम साइज से करेंगे आपको बसस में यही फाइदा होगा, पानी भी नहीं चोड़े का और गोबी के पराटे का पूरा म अगे दिक्कत नहीं होगी, इसकी स्टफिंग ना चिपचिपी होगी, ना पराठा बिलते वक्त आपको जराबी परिशानी होगी, ना पराठा फटेगा, तो बस इसी तरह नमक मिला कर गोबी को लगबग 5-6 मिनिट के लिए ठक कर इसी तरह छोड़ देंगे, जो भी पानी रिलीज होना होगा गोबी का वह यहीं हो जाएगा, और यह देखिए, पाच-छे मिनिट हो गया है, गोबी ने सारा पानी रिलीज कर दिया है, अब आप एक कपड़ा लीजे, चलनी पर डालिए और सारा गोबी पर डाल कर एक बार और निचोड दीजे, जिन बातों को मैंन इसमें आपको बताया है, जो स्टेप्स मैंने फॉलो किया है, जो टिप्स मैंने आपको बताया है, बिल्कुल वही फॉलो करके बनाइए, 100% आपको बैस्ट रिजर्ट मिलेगा, और आपकी रसेपी पहली बार में ही पॉफेक्ट भी बनेगी, अचा ये पानी भी हम फेकें आठा, अब ढावे वालों की नेक्स ट्रिक, जब भी आप ढावे पर आलू का पराठा, गोबी का पराठा काते हैं, काफी खस्तापन पर होते हैं, टेस्ट बहुत जादा होता है, जो कि हमें घर के पराठे में नहीं आपाता, क्योंकि वो यहां पर डालते हैं, तीन से चार बड़ा चमच बेसन, जरा सा बेसन आप डाल कर देखिएगा, आपको एक अलगी फ्लेवर आएगा, मतलब मज़ा आ जाएगा गोबी के पराठे खा करके, तो यहीं पर चार बड़ा चमच बेसन डाल देंगे, अब साती में यहां पर डालेंगे स्वाद अनुसार नमाक, ब बड़िया से मसल कर लोच लगाते हुए देखिए इस तरह, मतलब मेरी ममी ने मुझे सखाया है कि जितना बड़िया आटे में लोच लगेगा उतनी ही बड़िया पराठे की रंग गताती है, सबसे जरूरी पॉइंट, किसी भी तरह का जब आप स्टफ्ट पराठा बनाते ह यह देखिए, एक दम सॉफ्ट आटा मेंने लगा लिया है, इसके उपर आप डालिए एक बड़ा चमच तेल या घी, चे से कोट कीजे आटे को और एक बार और ओयल के साथ मसल लीजे, लीजे, बिल्कुल सॉफ्ट आटा मेंने लगा लिया है, जैसे कि अब आप देख सकते हैं, अच्छे पराठे की शिवात इसी स्टेप से होती है, तो इसको पाँच मिनट इसी तरह से ढख करके रख देंगे, जिससे थोड़ा सैट हो जाए बढ़िया से, बनाते हैं, जबर्दस टेस्टी गोवी के पराठे की वो सीक्रेट वाली स्टफिंग, लीजे ये मैंने ले लिया हमारा सारा पानी निकला हुआ गोभी, आप देख सकते हैं, बिल्कुल भी पानी नहीं है इस पे, अब यहां पर इसमें हम डालेंगे कुछ फ्लेवर्फुल चीजे, तो यहां में डाल रहे हो एक छोटी चमच, मोटी कुटी हुई लाल मिर्च, मोटी कुटी साथ में जाएगा, आदा चोटी चमच, गरम मसाला और थोड़ी से डाल रहे हुँ कश्मीरी लाल मिर्ची पाउडर, क्योंकि पहले मोटी वाली डाली थी ना, जरा सा डाली इससे कलर अच्छा हा जाता है, और यह में डाल रहे हुँ एक छोटी चमच, चात, मसाला, इसकी साथ में डालेंगे खुब सारा हरा धनिया, सब चीजे बिलकुल बढ़िया से मिक्स कर लेंगे, अच्छा अभी स्टफिंग पूरी नहीं हुई है, अभी तो इसमें एक और हमें काम करना है, तब ही आएगा वो धावे बाला स्वाद, और साथ के साथ आपका पराठा ना त आप जरूर डालिएगा, गोबी के पराठो में बहुत ही जादा टेस्टी रगती है, और जो होटेल धावे के पराठी होते हैं जरूर पढ़ती है, साथ ही यहां पर डालेंगे, एक चसाई चोड़ी चमच हींग, अब यह जो मसाले लगी गोई हमने तयार की ना, सारी आप यहां पर डाल दीजे, तो बस मसालों के साथ सिर्फ दो मिनट आपको इसको इस तरह से हिलाना है, कि हलक किसी नर्माई आ जाए गोबी में और हलका सा कच्चपन निकल जाए, पर क्रंच बना रहे, अब आप सोच लोगे पारूल तो तो तेल में क्यूं ने डाली सारी चीज आप करके देखिएगा, आपको वो डिफरेंस भी आएगा, स्वाथ एकदम जबरदस्ता आएगा पराठो का, मतलब एकदम डबल होगा, अच्छा मैंने नमक भी नहीं डाला ता, अब आप इसमें थोड़ा सा नमक डालिए, क्योंकि नमक अमने गोवी में पहले भी डाला जब पानी चूटा ता, इसलिए बहुत सादा नमक की जरूवत आपको यह नहीं पड़ेगी, और यह नमक डालेंगे, तो जो भी थोड़ा बहुत मोईस्चर होगा, वह भी हम पका रहें हलका सा, तो उसमें उड़ जाएगा, लेजे, सिफ दो मिनिट मैंने पकाया है, और देख सकते हैं, एकदम शानदार आमारी गोवी की स्टफिंग लाजबाब तयार हो गई है, गैस को बंद करेंगे, और पूरी स्टफिंग को एक बोल में निकाल लेंगे, और ठंडा होने देंगे हलका सा, चलिए आटे को कर लेते हैं, चेक, परफेक्ट, आटे को एक बार अब आटे में से हम लेंगे एक बड़े साइस की लोई, जैसे हम नॉर्मल में रोटी पराटा बनाते हैं उसे थोड़ी बढ़ी लीजेगा, क्योंकि भर्मा पराटे हलके से मोटी ही बढ़िया लगते हैं, लोई तयार इस तरह से कर लेंगे, अब इसे सूखे आटे में किनारे हलके पतले और बीच में हलका मोटा, यह बहुत जरूरी पॉइंट है, किनारे आपको पतले रखने, बीच में हलका सा आपको मोटा रखना है, जिससे कि जब आप पराटा बेलेंगे तो बिलकुल भी पराटा आपका फटेगा नहीं, देखे इस तरह बनी ना काटोर अब आप लीचे, दो चमबच भरकर गोबी वाली स्टफिंग और पराटे में इस तरह से भर लेंगे, हाथ से थोड़ा से दबा दीजे और सब तरफ से घुमाते वे इसको हम गोल गोल घुमाते वे सील कर लेंगे, हर एक चीज में आपको इसलिए बता रही हूँ, अगर आ आप इसलिए गोबी का पराठा तो खुद से बना पाएं, देखे बिलकुल इस तरह, जो भी उपर एक्स्टा आटा या तो आप दबा दीजे, या अलग हटा करके आटे में ही मिक्स कर दीजे, बापी से सूखे आटे में लपेटेंगे, हलका सा आटा जाड़ देंगे, अब काम हलके हाथ से करने हैं, हलका सा आटा चलकिये और बेलन से बिलकुल हलके हाथ से रोटेट करते हुए, ऐसा नहीं करना है कि एक ही जगर प्रेशर दे रहे हैं, रोटेट करते हुए हमें पराठे को बेलना है, जिससे की समान स्टफिंग हर एक कौने में चली जाए पर नहीं करना जैसे आपको लगे कि गोबी असलों चलत कर ड़ी कि आपनीBut कि यह बहुत ही जरूरी है जो झाट गोईर दियाना on kanada –्टीट और यहां उसका कुरपणा पढ़ी के गड़म में आपके गोबी के पराफे में맛 जिस साइट से आपने पराठे को बेल आए देखिए वाली साइड यह जाएगी नीचे और पीछे वाली साइड आएगी उपर यही सब ज़रूरी पॉइंटे बढ़िया खसता और क्रिस्पी पराठा बराने के लिए फ्लेम को मीडियम कर देंगे और पराठे को एक मिनट ने देंगे यह देखे पराठा घूम रहा है यानि की नीचे से भी हलका सिख गया है तो इस स्टेश पर इसके उपर लगाएंगे हम घी या तेल पराठे वगरा घी में बहुत टिस्टी बनते आप बटर में तेल में किसी में भी बना सकते हैं इस तरह से और पराठे को धीर इसे परट देंगे यह देखे फूल भी गया उपर से भी इसी तरह से घी लगा देंगे सुपर कुछ कहने की ज़रोत नहीं है आप देख सकते हैं एकदम बढ़िया पराठा हमारा तयार हो रहा है अब बापेस परटेंगे और नीचे से भी बढ़िया सुने रहा होने तक इ देखें अभी कैसी बढ़िया सिकी है यही खासियत होती है इस गोबी के पराठे की और यही देता है जबर्दस टेस्ट तो बस दोनों साइट से उलटते बढ़िया सुनेरा होने तक सेक लेंगे फ्लेम को थोड़ा साप कम कर दीजे सुपर्ब यह लीजे हमारा धावा स्ट करकर आपको दिखाती हूँ सुपर्ब आप देख सकते हैं पराठी की फिलिंग एक एक कौने तक गई है एक दम भरा भरा हमारा गोबी का स्वाधिस्ट पराठा तयार वाए देखिए और गोबी के दाने दिख भी रहे हैं यह है खासवात इस पराठे की चालिए तो यह तो देखिए इस तरह अब बीच वाले पोर्शित पर लगाईए घी थोड़ा सा छड़किए सूखा आटा और यहां पर इस पर रखिए दो चमबच भरकर स्टफिंग मेरी नानी अकसर इसी तरह बनाती थी वो पराठा बीच में से सकते नहीं होता है स्टफिंग भी बराबर बंद कर लेंगे यह देखिए इस तरह आटे में कोट करेंगे बापिस से थोड़ा हाथ से फैलाएंगे और हलके हाथ से बेलन से बेल लेंगे ध्यान लखिए एकज़कर प्रेशर नहीं देना है बस घुमाते वे बेलन को आपको चलाना है जिससे की समान जो स्टफिंग हर पराठे में चली जाए बापिस से तबे को एक बारी पोच लेंगे और अब इस पर हम डालेंगे हमारा पराठा नीचे वाली साइट एक मिनट सिखने देंगे मीडियम फ्लेम पर हलका सफूलते ही इसको पलट देंगे बापिस से हलका सेकेंगे और थोड़ा घी लगा कर बहुत ही आसान है Sla. Gobi advamingAN — इसे पहले मैंने एक और आपको तरीका बताह तो gobiMax Parati आप जरुड शरों से ट्राइ कीजिएगा इस हमेशा आपके पराठे बढ़िया ही वरेंगे और ये लिजे हमारा दूसरा पराठा गोवी का बिल्कुल तयार है ये भी पराठा आप देख सकते हैं देखर सही पता चल रहा है एकदम भरा भरा और धाबे जैसा खस्ता करारा तयार हुआ है तो चलिए बाखी पराठे भी भी फटा फट से बना लेती हूँ करते हैं फिर ग गोवी के भरवा पराठे यहां मैंने इसको सर्व किया है ताजे दही और अचार के साथ हमारे तो इसको इसी तरह पसंद किया जाता है आप कैसे खाया जाता है आप मुझे कमेंट में जरूर बताईएगा और ये देखिए मैं तोड कर दिखाती हूँ पूरा भरा भरा धु जैसे धाबे पे मिलता है ना वाओ ऐसे भेता होगा मक्षन जा रहा है और जहां जहां से गोवी दिख रहा है उसके अंदर मैल्ट होके मक्षन जा रहा है तो आप समझ सकते हैं कि क्या स्वाद होगा पराठे का थोड़ा जालिये बारी कटा हुगा हरा धनिया और आप चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल न भूले तो अगर आपको मेरी आज की ये इस्पैशल धाबे वाले गोवी के पराठी की रेसिपी पसंद आई हो मेरी मेहनत अच्छी लगी हो तो प्लीज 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 वीडियो को लाइक शेर और आपके अपने चैनल को कुखवित पारुल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल न भूले थैंक यू वाचिंग कुखवित पारुल जै हिंद जै भारत